हेलो एवरीवन, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम आपका जो सब्जेक्ट है जीई यानी कि general elective marketing for beginners, इसका Unit 1 का टॉपिक करेंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने जाना था marketing for beginners GE subject का सिलेबस। आज इस वीडियो में हम जानेंगे इसकी Unit 1, ठीक है, कि Unit 1 में आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो आइए डिस्कशन करते हैं। बिफोर स्टार्टिंग, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो देखिए, आपका ये जो सब्जेक्ट है जीई marketing for beginners, इसमें Unit 1 में आपको पढ़ना है introduction to marketing, concept, scope and importance, यानी कि मार्केटिंग का परिचय, मार्केटिंग क्या होती है, इसकी अवधारणा, क्षेत्र तथा महत्व। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम बात करें कॉन्सेप्ट ऑफ मार्केटिंग यानी कि मार्केटिंग की अवधारणा, तो मार्केटिंग होती क्या है? Marketing refers to the process of promoting, selling and distributing products. Marketing जो है ये एक प्रोसीजर होता है, एक प्रक्रिया होती है जिसमें हम क्या करते हैं, उत्पादों या सेवाओं को बढ़ावा देने, बेचने तथा वितरित करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। इसमें ग्राहकों की ज़रूरतों तथा इच्छाओं को पूरा करने का प्रयास किया जाता है, ठीक है। मार्केटिंग जो है वो बेसिकली एक प्रोसीजर है, एक प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अपने उत्पाद या अपनी सेवाओं को बेचने के लिए, वितरित करने के लिए तथा अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए यानी कि लाभ कमाने के लिए क्या करता है, अपने उत्पादों की एडवर्टीजमेंट करता है, ठीक है। ग्राहकों तक अपने उत्पाद की जानकारी पहुंचाता है ताकि ग्राहकों की ज़रूरत तथा इच्छा पूरी हो सके, ठीक है। हर चीज़ को बेचने से पहले उसकी मार्केटिंग की जाती है, यानी कि जो ग्राहक होते हैं, जो कस्टमर्स होते हैं, उन तक अपने प्रोडक्ट की बात जो है, अपने प्रोडक्ट की जो खासियत है वो पहुंचाने का प्रयास किया जाता है, ठीक है, ताकि जो प्रोड्यूसर है, मतलब कि जो उत्पादक है उसका भी फ़ायदा हो तथा जो ग्राहक है उनकी भी ज़रूरत तथा इच्छाएँ पूरी हो सकें, ठीक है। तो ये बेसिकली एक प्रोसीजर होता है। अगर हम इंग्लिश में देखें तो marketing refers to the process of promoting, selling and distributing products और services to meet the needs and desires of customer, ठीक है। ये एक प्रोसीजर होता है जिसमें क्या किया जाता है, प्रमोट किया जाता है किसी प्रोडक्ट को एंड उस प्रोडक्ट को सेल किया जाता है कस्टमर को। ज़रूरी नहीं है कि प्रोडक्ट को ही सेल किया जाए, हो सकता है किसी सर्विस को भी सेल किया जाए, ठीक है। तो बेसिकली आपको दोनों चीज़ें इंक्लूड करनी है, Selling and distributing of product और सर्विसेज, क्योंकि इसमें प्रोडक्ट की भी मार्केटिंग हो सकती है एंड सर्विसेज की भी, ठीक है। To meet the need and desire of customer, customer की नीड्स एंड डिज़ायर्स को फुलफिल करने के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट देखें, यह लक्षित दर्शकों को समझने, उनके लिए मूल्य सृजित करने तथा दीर्घकालिक संबंध बनाने से जुड़ा हुआ है। इसमें क्या किया जाता है मार्केटिंग में, सबसे पहले ये कोशिश की जाती है कि दर्शक या जो विक्रेता है, जो कस्टमर है, उसको समझा जाए कि कस्टमर की नीड्स क्या है, उसकी वांट्स क्या है। मतलब कि जो ग्राहक है, जो कस्टमर है, वो क्या खरीदना चाहता है, क्या उसकी ज़रूरत है, ठीक है। तो सबसे पहले उत्पादक को ये समझना होता है। इसके अलावा उनके लिए मूल्य सृजित करने का भी प्रयास किया जाता है। मतलब ये देखा जाता है कि जो कस्टमर है उसका बजट कितना है, ठीक है। अगर कस्टमर मिडिल क्लास यानी कि मध्यम वर्ग से बिलोंग करता है तो उसके लिए ऐसी वस्तु का निर्माण करना होगा जो उसकी ज़रूरत को भी पूरा करे और उसके बजट के अंदर भी आए, ठीक है। तो मार्केटिंग में यही किया जाता है, ये सोचने का प्रयास किया जाता है, ये समझने का प्रयास किया जाता है कि जो दर्शक है, जो ग्राहक है, उसका क्या वांट्स है, उसकी क्या उसकी नीड्स हैं एंड उसका बजट क्या है, ठीक है। क्योंकि जो ग्राहक है अगर सामान उसके बजट से बाहर होगा तो वो नहीं खरीद पाएगा। तो सबसे पहले ये जानने का प्रयास किया जाता है कि ग्राहक का बजट क्या है, ठीक है। It involves understanding the target of audience, creating value for them and building long term relationship. इसके अलावा इसमें ये प्रयास किया जाता है कि कस्टमर के साथ एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बिल्ड किया जाए ताकि कस्टमर हमेशा हमारी ही कंपनी का सामान खरीदे। अगर हम प्रोड्यूसर हैं तो हम यही चाहेंगे कि हम ऐसा सामान बनाएँ कि जो कस्टमर है वो हमेशा हमारी कंपनी का ही सामान खरीदे, दूसरा सामान ना खरीदे। तो इसीलिए मार्केटिंग में इस चीज़ का भी ध्यान रखा जाता है कि जो कस्टमर है उसके साथ एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बिल्ड की जाए ताकि इन फ्यूचर भी कस्टमर हमारा ही सामान प्रेफर करे, ठीक है, हमारा ही प्रोडक्ट प्रेफर करे, किसी और कंपनी का प्रोडक्ट ना ले। तो ये भी इसमें प्रयास किया जाता है, ठीक है। आइए अब जानते हैं स्कोप ऑफ मार्केटिंग यानी कि मार्केटिंग का क्षेत्र, मतलब कि मार्केटिंग में क्या-क्या पढ़ा जाता है, क्या-क्या समझा जाता है। तो जब भी हम बात करते हैं मार्केटिंग की, तो मार्केटिंग में सबसे पहले मार्केट रिसर्च आती है। मतलब कि इस चीज़ पर रिसर्च की जाती है कि ग्राहक जो है, जो कस्टमर है, उनकी नीड्स क्या है, मतलब कि कस्टमर को किस चीज़ की ज़रूरत है।
दूसरा, कस्टमर की प्रेफरेंस क्या है, मतलब अगर मान लो कस्टमर को ज़रूरत है कोई घड़ी खरीदने की, ठीक है, अब जो घड़ी है वो उसकी ज़रूरत है, कस्टमर की नीड है कि उसको घड़ी खरीदनी है, लेकिन कस्टमर की प्रेफरेंस भी देखी जाएगी कि कस्टमर को किस तरीके की घड़ी खरीदनी है। अब घड़ी कई कई तरीके की आती है, जैसे स्मार्ट वॉच भी आती है, नॉर्मल वॉच भी आती है, ठीक है, ऐसी भी घड़ी आती है जिसमें डिजिट नहीं लिखी होती, ओनली उसमें सिंबल्स बने होते हैं, ठीक है। तो कस्टमर को किस तरीके की घड़ी खरीदनी है इस चीज़ पर भी रिसर्च की जाती है ताकि पता चल सके कि कस्टमर की प्रेफरेंस क्या है। अब मान लीजिए आप प्रोड्यूसर हैं एंड आप घड़ी बनाने का काम करते हैं, ठीक है। अब अगर जो कस्टमर है उसको घड़ी खरीदनी है स्मार्ट वॉच एंड आप बनाते हैं नॉर्मल वॉच, तो आपकी घड़ी कोई नहीं खरीदेगा क्योंकि कस्टमर की प्रेफरेंस क्या है, स्मार्ट वॉच खरीदने की, ठीक है। तो आपको भी स्मार्ट वॉच बनानी होगी अगर आपको प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना है तो, अगर आपको प्रॉफिट कमाना है तो, नहीं तो आपको लॉस होगा, ठीक है। तो इसीलिए जब भी हम मार्केटिंग को एनालाइज करते हैं, जब भी हम मार्केटिंग के बारे में जानने का प्रयास करते हैं, तो सबसे पहले हमको मार्केट रिसर्च करनी होती है, ठीक है। मतलब कि हमको आइडेंटिफाई करना होता है कि कस्टमर की नीड्स क्या है, कस्टमर की प्रेफरेंस क्या है, मतलब कस्टमर क्या ख़रीदना चाहता है, ठीक है। तीसरी बात ये भी देखनी होती है कि मार्केट ट्रेंड क्या है, मतलब कि आजकल मार्केट में क्या ट्रेंडिंग चल रहा है, क्योंकि क्या होता है कस्टमर वही चीज़ खरीदना चाहता है जो ट्रेंडिंग हो, वो चीज़ें जो आउटडेटेड हो चुकी है, वो चीज़ें जो कि आउट डेट हो चुकी है, उन चीज़ों को कस्टमर नहीं खरीदना चाहता, ठीक है। तो इसीलिए मार्केट ट्रेंड को जानना भी ज़रूरी है मार्केटिंग के लिए। हिंदी में देखिए, ग्राहकों की आवश्यकता, पसंद तथा बाजार प्रवृत्तियों की पहचान करने के लिए अनुसंधान किया जाता है ताकि हम अच्छे से मार्केटिंग कर सकें अपने प्रोडक्ट की, अपनी वस्तु की, ठीक है। दूसरा है प्रोडक्ट डेवलपमेंट। इसमें क्या किया जाता है, designing and developing product that fulfil customer expectation, मतलब कि ऐसा प्रोडक्ट डिज़ाइन करना, ऐसा प्रोडक्ट डेवलप करना जो कि फुलफिल करे कस्टमर की सारी एक्सपेक्टेशंस को, ठीक है। अब अगर आप घड़ी बनाते हैं तो आपको ऐसी घड़ी बनानी होगी जो कि कस्टमर की सारी एक्सपेक्टेशन को फुलफिल करे, ठीक है। इसके लिए आपको ये भी जानना होगा कि कस्टमर की क्या एक्सपेक्टेशंस आज के समय में है घड़ी को लेकर, ठीक है। कस्टमर को कैसी घड़ी पहनना पसंद है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, मार्केट में दूसरी जो घड़ी की शॉप्स है वहाँ पर जाकर आपको पता करना होगा कि जो कस्टमर है उसको किस तरीके की घड़ी पहनने का शौक़ है, मतलब कि किस तरीके की घड़ी है जो कि सबसे ज़्यादा बिकती है, ठीक है। इससे आपको क्या पता चलेगा, इससे आपको पता चलेगा कि मार्केट का ट्रेंड क्या है एंड कस्टमर की प्रेफरेंस क्या है, ठीक है।
इसके अलावा जब आपको ये सब पता चल जाएगा तो आपको सबसे पहले डिज़ाइन करना होगा, मतलब कि सबसे पहले एक रफ स्केच बनाना होगा जिसमें आपको लिखना होगा कि आप जो भी अपना प्रोडक्ट बना रहे हैं, अगर आप घड़ी बना रहे हैं तो उसमें आपको क्या-क्या फीचर्स डालने होंगे कि आपकी जो घड़ी है मार्केट में आते ही कस्टमर सबसे पहले आपकी घड़ी खरीदना चाहे। ठीक है, तो आपको डिज़ाइन एंड डेवलप करना होगा अपनी घड़ी को इस तरीके से कि कस्टमर की सारी एक्सपेक्टेशंस फुलफिल हो जाएं। ठीक है, कस्टमर यानी कि ग्राहक की सारी अपेक्षाओं को पूरा करने वाला जो उत्पाद है वो आपको तैयार करना होगा, तभी आप प्रॉफिट कमा पाएंगे। ठीक है, तभी आप अच्छे से मार्केटिंग को कर पाएंगे रियल लाइफ में। नेक्स्ट है एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशन। इसमें क्या होता है, एडवर्टाइजिंग यानी कि एडवर्टाइज करना। ठीक है, जैसे कोई भी प्रोडक्ट होता है उसको सबसे पहले बनाने के बाद क्या किया जाता है, उसकी एडवर्टीज़मेंट दी जाती है। एडवर्टीज़मेंट आप टीवी में भी देखते हैं कई तरीके के एडवर्टीज़मेंट, कई बार आप फ़ोन में भी देखते होंगे एडवर्टीज़मेंट आती है अलग-अलग चीज़ों की। ठीक है, तो ये जो एडवर्टीज़मेंट होती है ये क्यों की जाती है, ये इन्फॉर्म करने के लिए की जाती है कस्टमर को अपने प्रोडक्ट के बारे में। ठीक है, एडवर्टीज़मेंट अलग-अलग मीडियम्स के थ्रू दी जाती है, अलग-अलग माध्यम से दी जाती है, जैसे टीवी के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए। ठीक है, तो इन सब के ज़रिए क्या किया जाता है, अपने प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर को इन्फॉर्म किया जाता है ताकि कस्टमर को पता चल सके कि ऐसा भी कोई प्रोडक्ट मार्केट में है। ठीक है, एंड कस्टमर उसको ख़रीदे फिर। तो इसमें क्या किया जाता है, ग्राहकों को TV, social media, print media के माध्यम से उत्पादों के बारे में सूचित किया जाता है। ठीक है, एडवर्टीज़मेंट यानी कि प्रमोशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है मार्केटिंग में। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन। इसमें क्या किया जाता है, जब हमने अपना प्रोडक्ट डिज़ाइन भी कर लिया, डेवलप भी कर लिया, उसके एडवर्टीज़मेंट भी दे दी, तो अब हमको ये सुनिश्चित करना होगा, ये इंश्योर करना होगा कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो कस्टमर तक पहुंच सके। ठीक है, इसके लिए हमको क्या करना होगा, अलग-अलग लोकल मार्केट में या जो मेगा मार्केट है वहाँ पर अपने प्रोडक्ट्स को पहुँचाना होगा। ठीक है, ताकि कस्टमर वहाँ से इजीली वो प्रोडक्ट ख़रीद सके। अब मान लीजिए आपका काम है घड़ी बनाने का, तो आपने जो घड़ी बनाई है, अब जाहिर सी बात है जो कस्टमर है वो आपकी फैक्ट्री तो ढूंढेगा नहीं आपकी घड़ी लेने के लिए। आपने कस्टमर को एडवर्टीज़मेंट दे दी अपनी घड़ी की, अब आपको वो जो घड़ी है वो लोकल शॉप्स पर पहुंचानी होगी। ठीक है, मतलब कि उनको सेल करनी होगी ताकि कस्टमर उस घड़ी को लोकल शॉप से ख़रीद सके। ठीक है, या फिर जो बड़ी बड़ी मार्केट होती है, मेगा मार्केट होती है, वहाँ पर आपको उन, उनको पहुँचाना होगा, अपने प्रोडक्ट्स को पहुँचाना होगा ताकि कस्टमर वहाँ पर जाकर ईज़िली वो प्रोडक्ट बाय कर सके, ख़रीद सके। ठीक है, कस्टमर को ज़्यादा ढूंढना ना पड़े आपके प्रोडक्ट को बाय करने के लिए। तो इसके लिए ये सुनिश्चित करना होगा कि उत्पाद को ग्राहकों तक पहुंचाया जा सके। तो इसलिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है मार्केटिंग में वो सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन भी होती है, ठीक है। उसके बाद आता है कस्टमर रिलेशन मैनेजमेंट यानी कि सीआरएम। इसमें क्या होता है, maintaining strong and trustworthy relationship with customer, मतलब कि ग्राहकों के साथ मजबूत तथा विश्वासपूर्ण संबंध बनाए रखना। इसमें क्या किया जाता है, इसका मतलब है कि हमने जो प्रोडक्ट बनाया है वो ऐसा प्रोडक्ट हम बनाएँ कि जो कस्टमर है वो यूज़ करके अच्छा फील करें, ठीक है। कस्टमर को हमारे प्रोडक्ट को यूज़ करने में अच्छा फील हो, स्ट्रॉन्ग फील हो, ताकि जो कस्टमर है वो हम पर ट्रस्ट करे एंड इन फ्यूचर भी हमारा ही प्रोडक्ट खरीदें, ठीक है। तो इसलिए जितने भी प्रोड्यूसर्स होते हैं, जितने भी उत्पादक होते हैं, उनको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो ग्राहकों के साथ एक मजबूत तथा विश्वासपूर्ण संबंध बनाएँ, ताकि भविष्य में भी ग्राहक उन्हीं के सामान को खरीदें, ठीक है, उन्हीं की कंपनी के सामान को खरीदें। तो ये भी इम्पोर्टेंट होता है मार्केटिंग के लिए, ठीक है। उसके बाद आता है इम्पोर्टेंस ऑफ मार्केटिंग यानी कि मार्केटिंग का महत्व। तो मार्केटिंग का महत्व क्या है? मार्केटिंग के बहुत महत्व होते हैं, जैसे पहला है economic growth. Marketing drives economic development. Marketing से क्या होता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है, मतलब कि अर्थव्यवस्था में सुधार होता है, ठीक है। By encouraging production and consumption, क्योंकि जो मार्केटिंग है वो क्या करती है, उत्पादन को तथा कंजम्पशन को यानी कि उपभोग को बढ़ा देती है, प्रोत्साहित करती है, ठीक है। मार्केटिंग प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन को इनकरेज करती है, जिससे इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है। ये आप भी जानते होंगे जीडीपी। जीडीपी क्या होता है कि किसी कंट्री में एक साल में कितना प्रोडक्शन हो गया है, ठीक है। जितना ज़्यादा प्रोडक्शन होगा उतनी ज़्यादा जीडीपी होगी, जितनी ज़्यादा जीडीपी होगी उतना ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, ठीक है। तो मार्केटिंग जो है वो भी यही करती है, वो क्या करती है, प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन को बढ़ा देती है, यानी कि उत्पादन और उपभोग को बढ़ा देती है, जिससे जीडीपी बढ़ती है। जीडीपी बढ़ती है तो आर्थिक विकास बढ़ता है, ठीक है। तो इस तरीके से मार्केटिंग ओवरऑल क्या करती है, आर्थिक विकास को बढ़ावा देती है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट को इंकरेज करती है। नेक्स्ट है कस्टमर सेटिस्फैक्शन, यानी कि कस्टमर को सेटिस्फाई करना। It help in understanding and fulfilling customer needs effectively. Marketing जो है वो हेल्प करती है कस्टमर की नीड्स को समझने में एंड फुलफिल करने में, ठीक है। मार्केटिंग के थ्रू ही हम क्या कर पाते हैं, कस्टमर की नीड्स को एंड कस्टमर की वांट्स को समझ पाते हैं एंड उनको फुलफिल कर पाते हैं, ठीक है। यानी कि यह ग्राहकों की आवश्यकता को समझने तथा प्रभावी ढंग से पूरा करने में मदद करती है।
नेक्स्ट है BrandBuilding. मार्केटिंग जो है वो किसी भी ब्रांड की रेपुटेशन को बढ़ाने में मदद करती है, ठीक है। अब आप बहुत सारी चीज़ों से वाकिफ़ होंगे, अलग-अलग ब्रांड होती है, जैसे मोबाइल फ़ोन होता है वो भी अलग-अलग ब्रांड का होता है। मोस्टली लोग आईफोन प्रेफर करते हैं जो कि एप्पल ब्रांड का होता है। तो ये जो ब्रांड होती है इसको कौन प्रमोट करता है? मार्केटिंग प्रमोट करती है, ठीक है। अलग-अलग जो ब्रांड होती हैं उसको प्रमोट करने का काम किसका होता है? मार्केटिंग का। तो इसलिए कहा गया है कि मार्केटिंग जो है इसका ये फ़ायदा भी है कि मार्केटिंग BrandBuilding करती है, बहुत जल्दी किसी भी ब्रांड को फेमस कर देती है, ठीक है, प्रमोट कर देती है। मार्केटिंग ब्रांड की प्रतिष्ठा तथा बाजार में पहचान बनाती है, मतलब कि किसी ब्रांड की रेपुटेशन एंड विजिबिलिटी को बढ़ाती है मार्केट के अंदर। नेक्स्ट है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। मार्केटिंग जो है इससे क्या होता है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होती हैं, जैसे एडवर्टाइजिंग, सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन। ये जो पूरा प्रोसीजर होता है मार्केटिंग का, जिसमें एडवर्टाइजिंग, सेल्स, डिस्ट्रीब्यूशन ये सब इंक्लूडेड है, तो इस पूरे बड़े प्रोसीजर में, इतने बड़े प्रोसीजर में बहुत सारे लोगों को क्या मिलता है, रोज़गार मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से मार्केटिंग जो है ये एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी करती है, यानी कि रोज़गार की भी वृद्धि करती है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको मार्केटिंग के ज़रिए ही अलग-अलग क्षेत्रों में नौकरियाँ मिल जाती हैं, ठीक है। तो ये सब मार्केटिंग की वजह से ही हो पाता है, तो इसलिए ये भी काफ़ी हेल्प करती है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में। नेक्स्ट है इनोवेशन इंकरेजमेंट, मतलब कि मार्केटिंग इंकरेज करती है बिजनेस को इनोवेट करने में एंड इम्प्रूव करने में अपने प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को, ठीक है। मतलब कि वो लोग जो कि अलग-अलग बिजनेस रन करते हैं उनकी हेल्प करती है मार्केटिंग कि वो लोग अपने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को इम्प्रूव कर पाएँ, यानी कि इनोवेशन को इनकरेज करती है। अब मार्केटिंग के ज़रिए क्या होता है, मार्केट में अलग-अलग ब्रांड्स आती है, अलग-अलग कंपनीज आती है जो कि अपने अपने प्रोडक्ट बनाती हैं। अब जैसे आपको अगर घड़ी खरीदनी है तो घड़ी जो है वो भी अलग-अलग कंपनी की होती है, ऐसा नहीं है कि घड़ी बनाने वाली सिर्फ एक ही कंपनी है, बहुत सारी कंपनीज की घड़ी होती है। अब ये सारी जो कंपनियाँ हैं वो कैसे ट्रेंड में आई है, मार्केटिंग के ज़रिए ही ट्रेंड में आई है, ठीक है। इस तरीके से क्या होता है, जब अलग-अलग कंपनीज मार्केटिंग के ज़रिए ट्रेंड में आ जाती हैं, अपने प्रोडक्ट बनाती है, तो हर कंपनी चाहेगी कि उसकी जो प्रोडक्ट सेलिंग है वो बढ़े, उसकी जो प्रोडक्ट की डिमांड है वो इंक्रीज़ हो। तो इसके लिए हर कंपनी क्या करती है, अपने प्रोडक्ट में इनोवेशन करती है, मतलब कुछ ना कुछ नया ऐड ऑन करती है, ठीक है, ताकि कस्टमर, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर उनके प्रोडक्ट की तरफ अट्रैक्ट हो। तो यही होता है मार्केटिंग में, ठीक है।
इसमें क्या होता है, इसमें हर कंपनी जो है वो क्या करती है, अपने प्रोडक्ट की सेलिंग को बढ़ाने के लिए, इंक्रीज़ करने के लिए इनोवेशन करती है, मतलब कि नई नई चीज़ें उसमें ऐड ऑन करती हैं। इससे क्या होता है, हर एक टाइम बाद, हर एक टाइम इंटरवल के बाद क्या होता है, एक नया इनोवेशन होता जाता है उस प्रोडक्ट में, ठीक है। अगर हम एग्जांपल देखें घड़ी का, तो पहले जो घड़ी थी वो नॉर्मल आती थी, बहुत नॉर्मल सी घड़ी आती थी, लेकिन आज के टाइम में घड़ी जो है वो इतनी ब्रांडेड आने लगी है, स्मार्ट वॉच आने लगी है, तो अलग-अलग इनोवेशन होते जाते हैं हर एक प्रोडक्ट में। इससे क्या होता है, एक प्रोडक्ट का बेस्ट वर्जन तैयार होता रहता है, जिससे जो लोग हैं उनकी जो वांट्स हैं वो और भी अच्छे से फुलफिल हो पाती हैं, ठीक है। लोगों को और भी ऑप्शंस मार्केट में मिल पाते हैं, तो ये सब मार्केटिंग के ज़रिए ही हो पाता है। तो इस तरीके से मार्केटिंग इनोवेशन को भी इंकरेज करती है, ठीक है। आइए अब कंक्लूज़न देख लेते हैं। तो अगर हम कंक्लूड करके बोलें तो मार्केटिंग जो है ये क्रिटिकल फंक्शन है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जो ना केवल व्यवसायों को बढ़ाने में मदद करती है बल्कि समाज तथा आर्थिक विकास भी करती है, ठीक है। मार्केटिंग क्या करती है, सोसाइटल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट को इनकरेज करती है, इंक्रीज करती है, इनकरेज करती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केटिंग के बारे में, ठीक है। अगर आपके एग्ज़ाम में मार्केटिंग के ऊपर एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा इससे रिलेटेड कि मार्केटिंग क्या होती है या मार्केटिंग का स्कोप बताओ, इम्पोर्टेंस बताओ, तो उसमें आप ये पॉइंट्स ज़रूर ऐड ऑन कीजिएगा। एंड साथ ही लास्ट में कंक्लूड करते हुए आप ये भी लिख सकते हैं that marketing is a critical function that only help business grow but also contribute to societal and economic development. मतलब मार्केटिंग ना सिर्फ बिजनेस को ग्रो करने में मदद करती है, बिजनेस को बढ़ाने में मदद करती है, बल्कि ये सोसाइटी एंड इकोनॉमी का डेवलपमेंट भी करती है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के पास। Thank you for watching this video.